तो नमस्कार आज इस वीडिए में में बताएंगी कि आंगनवाडी आंलाइं फीडिंग में जो डबल फीडिंग की घब पूरा देखें और लाइक जरूर करदेना तो वीडियो को पिना कर देख लिकाएं लॉटू में अपके काम की ही रहती है कि प्रदेश में हर जगह की अलग-अलग कई-कई-कई-कक होती वहां कि ख़बर क्या है जог भाता की उलीट तो यह जान लेते हैं सबसे पहले जैसे कि हम बता दे कि हमारे में ICDS UP जो है CSC वाला अभी आओ पे नहीं हुआ है यह समस्य आ रहा है इसमें user not fund अभी आज तो हमारा नेठी नहीं चल रहा था तो यहां पे हमने होम पे यह जो प्लिक किया इसको हमने होम पे रखा हुआ है जैसे कि हमने यह होम पे दिखा दिया है यह एक दिये portal का option है तो यहीं पे हम इसको हम बटन पे आपको रख लेना है बार बार ICDS UP सर्च करते हो तो आप वार बार सर्च नहीं हो पा रहा है तो इसलिए इसे होम पे आपको रख लेना है तो इसे कैसे रखना है जैसे आपने यहां पे ICDS UP सर्च किया उसके बाद आपको यहा तो वह आटोमाटिक बैट्टू होम पे यह ऐसे करोगे तो यह लिए टू होम करेगा उसके बाद यहां पर स्ट लिक्क कर देना है क्लेकर डाल लोकुछ देख कर देना हो जायगा अब का रगका यहां पे खुल जाता है यह पंजी करना जिक करन गा zw Já है कि अभी आपको डिलीट वाला आप संग बता देते हैं कैसे आपको डिलीट करना है इसते आपने किसी बच्चे का पंजी करन थे जहां पर आपको अपने बच्चे का दीखता है उस पंजी करन में आपको एक नाम आप आपको तो रखना ही रखना एक डिलीट करना है तो जो आप डिलीट वाले नाम पे आप क्लिक करना है उसके बाद उस नाम पे आप जब क्लिक करेंगे तो नाम के आगे आपको जाना है थोड़ा से राइट साइड में देखना है आपको एक आपसन दिखेगा एडिट का एडि उसका नाम क्या है लाभार्थी का नाम आधार नाम मोबाइल नंबर सारा कुछ तो वहां से उस लाभार्थी का जो नाम है वहां से आप उसका नाम चेंज कर देंगे अभिभावक का कालम है अभिभावक का नाम चेंज कर देंगे उसके बाद वहां पे जो आता है उसका जो है आधार नंबर जो भी है सारा सिस्टम आप चेंज करके वहाँ दूसरे बच्चे का नाम वहाँ पर इंट्री आप कर दोगे तो वह खुद भी ही खुद वह हट जाएगा नाम उसमें आपको ज्यादा घंपड़ाने की जरूरत नहीं ज्यादा दिक्कत करने की जरूरत नहीं है तो आपका वह जरूर हट जाएगा तो जिससे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा रहे हूँ यह ये यूजर नाट फॉंड हमारा यह खुली नहीं रहा है हमारा यह नहीं खुल रहा है थोड़ा अन्यट स्लो चल रहा है इसलिए खुल नहीं रहा है यह समस्य आ रहे हैं तो यहां से हमने फिर अपना चुन लिया है उसके बाद यहां पर हमें अपना मोबाइल नंबर और कोड नंबर दर्ज करना है फिर से देखिए पासवार्ट रिशेट मांग रहा है कि यहां पर आपको लिख रहा होगा पासवार्ट भूल गये हैं लेकिन यहां पर यह जो चल रहा है हैं इस से पता चला है कि बीनिर नहीं कनेक्ट हो रहा है सही से और यह हैुसके बाद चलिये यहां पर खूल गया है अब हमें यहां करता का चेन करना है आप जय किया अब यहां पर मोबाइल नंबर डालना है तो हमने अपना यहां पर मोबाइल नंबर डाल दिया यहां पर आंगनवाड़ी कोड हमें डाल देना है हमने अपना मोबाइल नंबर और यहां पर हमने अपना कोड नंबर डाल दिया यहां पर हमने आंगनवाड़ी चुन लिया है अब हमें क्लिक करना है दर्ज करने पर तो ह कि officially कितने भी कोसिस कर लो ये हमारी साइड नहीं खुल रही हमें यां बहुत कोस इसकी खोलने ये ये छूली नहीं रहे हैं पार आगे नियूज जान लेते हैं कि नियूज आज की क्या है तो आए खबरे आपको दिखा देते हैं खबरे क्या है तो यहां पर आप देखें नीमित कार या ना करने वाली आंगनवाडी कारकतियों पर आंगनवाडी पर कारवाई करेंगे डीम ने निर्देश दिये हैं नीमित खोलने के निर्देश पोशड पुनारवास केंद्रों से डिश्चार बच्चों की नीमित भी देख रेक भी की जाए साथ में तो ये खबर निकल के आ रहे हैं ललतपूर बुदवार को जिला अधिकारी नावी दिनेश कुमार ने कोविड नियुमों का पालन करते विए खुला जाए देशालाही द्वार जारि गत्विधी कलेंडर again सर्गतवेधिया जित की जाए नीमित रूप से का रही नहीं करने वाली आंगे आपका रवाई की जाए पोश्ड पुनारवास केंद्रों में डिश्चार बच्चों का नीमित अनूस्र माड़ सब्स बहुन प्राइमरी से इंटर तक सिच्छकों की निवक्ति को सिच्छक पातरता परिच्छा यानि टीटी इसी वर्ष लागू हो जाएगी इंसी टीटी एक्तिस मार्च तक इंटर तक टीटी गाइडलन तयार करने करते विजारी कर देंगे अभी तक अच्छा एक से पांच और कच्छा च्छे से आठ तक प्राइमरी जूनियर अस्तर पर टीटी का ही प्रारूप निर्धारित है वर्ष 2011 से CBSC और राज टीटी करा रहे हैं राजो से मांगा रिकार्ट फिरता हैं होगा प्रारूप NCTE बारवी तक टीटी प्रारूप तयार करने से पहले जारी प्रात्मिक उच प्रात्मिक टीटी के डाटा का विशलेशन करेंगी NCTE ने राज्यों से TET के 56 प्राथमिक एम उच्प्राथमिक अस्तर पर 5 प्रसक गनित बिग्यान और समाजिक बिग्यान में 5 प्रतिसेगत का रिकार्ड मांगा है B.A.M.A.D., B.L.A.D. और अन्योगदा के अधार पर सामिल छात्रों को डाटा भी देना होगा चुंकि पूर में TET में अन्यराज एजेंसी और विबिन संगत्रों से सवाल उठाए थे ऐसे में NCTE इंटर तक TET के प्रारूप से पहले ब्यापकस्तर पर विशले सड़ करेगी UG में TGT PGT आ सकता है दायरे में NCTE के 31 मार्च तक इंटर तक TET की गाइडलाइन देने के निर्देशों के बारे में उत्तर प्रदेश में प्रास्तावित TGT PGT का बिग्यापन इसके दायरे में आनत ता है अक्टूबर 2020 में सरकार ने बिग्यापन जारी किया था लेकिन बाद में इसे रोग दिया गया था एक और खबरी हम आपको दिखा रहे हैं सत्यापन के बिना सुखारासन का बितरण ना करें ये खास है आप लोगों के लिए कि अगर आप सुखारासन बितरण कर रहे हो तो बिना सत्यापन के आपको ये बितरण नहीं करना है ये उत्तरपदेश से निकल के आ रहे हैं हिंदुस्तान संबाद से है निर्देश दिये गए हैं कि कुपोसित बच्चों को सुपेसित बनाने को वो प्रभावी प्रयास गुडवत्ता परखने का खाद्य शुरच्छा विभाग करेगा जान तो आई खबरेविस्तार से जान लेते हैं वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब बरे चैनल को और बेल वाली नोटिफिकेसन आन जरूर करने तो खबरेविस्तार से जान लेते हैं कि जीला गाने सर्त्रिपाटी की अधिशता में जीला पोशट समीतिय हूं कन्वर जिस भी भाग की समीच्छा बैठा कलेक्टर सबागर में संपन्न हुई बैठक में डियम ने कहा कि कुपोशित बच्चों यों परिवारों है तो बितरित किया जाने वाली ड्राइरासन की समगरी दूद घी आदी की खात सुरच्छा विभाग द्वारा सेंपिलिंग कराकर इसकी गुडवत्ता की जाच की जाए ड्राइरासन पोसाहर का वितरन बिना सत्यापन के बिना किसी भी दसा में न की जाए कुपोशित बच्चों को सुपोतिस सेरी में लाने है तो प्रभावी प्रायास की जाए जिला अधिकारी ने कहा कि CDPO और द्वारा कुपोशित बच्चों का चिनांकन गंभीरता पूर्वक किया जाए सभी कुपोशित बच्चों का बेवी बजन मसीन से ही बजन किया जाए बेवी बजन मसीन जो है वही से बच्चों का बेवी बजन बेवी का जो बजन होता उसी से सही किलियर बताएगा तो अभियान चलाकर कुपोसित अति कुपोसित बच्चों का चिन्हांकन किया जाए अरोग स्वास्त मेले में पोशर स्वास्वास सम्मन्द में ICDS विभाग दोरा लोगों को जागरू किया जाए स्वास्त मेले में भी कुपोसित बच्चों महिलाओं का चिन्हांकन किया जाए और रोगी स्वास्त मेले में आयूस विभाग, स्वास्त विभाग, आईसेडियस विभाग द्वारा सक्री सहभागिता सुनिश्चित की जाए कुपोसित बच्चों को NRC में भरती कराकर उनका इलाज कराया जाए DM ने कहा कि CDPO दरा कुपोसित बच्चों को सुपोसित करने है तो परभावी प्रायास किया जाए सभी को पोसित बच्चों और परिवारों को सहे भागिता योजना के अंतरगत दुधारू गाय उपलाब्ध कराई जाए सभी आंगनवाडी केंद्रों में पोशडवाटिका लगाई जाए तथा पोशडवाटिका में मौसमी सबजियां फाल तयार किया जाए बैठक में पीडी चित्र सेंसिंग ने जिला करिकर मधिकारी सुजिय सिंगारू पर उस्वता रोजगार कमने स्कुमार्शी एम ओ डाक्टर आर के सचान आधी मौजूद रहे उनके मौजूदगी में यह फैसला किया गया एक और खबरें हम आपको बता देते हैं यह खबर प्रकासित होने जागरण से है यह जो है आंगर्णवाणी करकरताओं को प्रसिच्छन पर रोख अपकारी बीओ डियार पी और बैठक में प्रसिच्छन बताया कि डिजिटल प्रवेच्छन का तरीका जो है आपके माध्यम से आशा करकरताओं के कारियों का प्रवेच्छन करेंगी संगिनी जो है आशा संगिनी का प्रसिच्छन सामुदाइक स्वास्त केंद में सुरू हुआ तो यह संबाद दाता जागरण से है खबरेव थोड़ा भी स्थार से जान लेते हैं इसमें क्यारों के लिए एक एप जो है इसमें लांच दिखाया जा रहा है कि दरसल अंगनवाडी केंदरों पर गुणवत्ता पूर इसी संचालन के लिए ब्लाक अस्तर पर सिच्छा विभाग के माध्धम से अंगनवाडी करकरता को प्रसिच्छन दिया जा रहा था इस माध में कूल 12,72,250 रुपए खर्च जिन में बालविकास पुष्टाहर विभाग ने सम्मंदित ब्लाक संसाधन केंदरों पर भेज दिया है लेकिन प्रसिच्छन में गुडवत्ता युक्त भोजन नहीं मिल रहा था और नाहीं गाइडलाइन का पाला हो रहा था इस मुद्दे की दैनिक जैगरार ने 10 फरवरी में अंक में प्रसिच्छन में गाइडलाइन की हो रही अंदेखी सीरसक में प्रकासित किया इसके बाद हरकत में अधिकारी ने आनन फानन में इस पर रोक लगा दिया जुलाकारीकरम अधिगारी सैलेंत मर रहा ने बताये कि नए बैच के प्रसिच्छन पर रोक लगा दी गई है खण विकास अतकारियों और बाल विकास पर योजना इदिकारियों की बैठक 12 फरवरी को बुलाई गई है इसमें प्रसिच्छन की गाइडलाइन के पालन करने की दो रोबरेखा तैयार करती आगे की प्रकृया अपनाई जाएगी परवेच्छण अप्लिकेशन पर सहयोगात्मक परवेच्छण अप्लिकेशन है इसमें ग्राम जाने के बाद ही आसा करकरताओं को सही मुल्यांकन हो गया सरकार की पेपरलेस अभियान का हिस्सा है प्रसिछण के प्रसिचिक स्वास सिकत्सा अधिकारी सिच्छा उमेश साही ने काम केर आप के माध्यम से सही योगात्मक परवेच्छण करते ही आने वाली समस्याओं की चर्चगी है आप में सहेलिक फोल्डर आने वाली समस्याओं क को दूर करेंगी बी-सी-एम पी-एम अभी नीश कुमार पटेल ने सभी संगनी के मोबाइल में उनके समस्ट आसा करता हो का पंजी करणाने के साथ ही आने वाली समस्याओं की चर्चा की है संगनी के अइप माध्यम से कार्य करने की जरूरी बताया साथ ही फिल्ड में जाते स में मुबाइल को चार्ज रखने का निर्देश दिया और इस अवसर पर संगीता देवी पुनीता सुधा देवी माया देवी वेज़ता सुभिया देवी सीला मिता आद संगिनी मौजूद रही तो आई हो वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो लाइक जरूर कर देने और ज्यादा ज्यादा शेयर भी करना अपने ग्रूप में थांक्स वारवाची